अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज की इस वीडियो में capital smart city की जो मेन बुलेवर्ड है 400 फीट वाइड रोड, उसके हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। प्लस उसके साथ साथ आपकी जो एक्सटेंशन रोड है जो यहाँ से कनेक्ट करती है चक्री रोड को मेन बुलेवर्ड के साथ, उसके हवाले से एक्सप्लेन करूंगा along with the actual site footage of updated 26 June 2023। इससे पहले मैंने इंटरचेंज की वीडियो और उसके साथ जो overseas central है पूरे ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट की एक वीडियो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैंने पोस्ट ऑलरेडी कर रखी है। तो जिन मेंबर्स को एंड ऑफ जून या सिक्स मंथ के एंड तक यानी कि 2023 के मिड तक आपको कोई अपडेट चाहिए डेवलपमेंट की capital smart city के हवाले से, तो आपको उसके हवाले से जो अपडेटेड साइट फुटेजेस हैं, जो वीडियोज़ हैं, आपको लिंक उनके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इस रोड की खासियत ये है कि इस रोड को सबसे ज़्यादा तमाम सेल्स पार्टनर, तमाम सोसाइटी की मैनेजमेंट ने इसको सबसे ज़्यादा प्रमोट किया था, सबसे ज़्यादा इस रोड को मार्केट किया था, बिकॉज़ पाकिस्तान में इससे पहले किसी और सोसाइटी में इतना बड़ा बुलेवर्ड जो था नहीं बनाया गया था। तो स्पेसिफिकली इस बुलेवर्ड की बात करें, तकरीबन आपके 2.7 किलोमीटर का पार्ट ऐसा है जिस पे सोसाइटी की तरफ से आपको 5 लेन ईच साइड, सेंटर में मेट्रो लेन और उसके बाद फिर सर्विस रोड और उसके बाद फिर आगे कमर्शियल की जो पार्किंग है, सारा एरिया मिला के एंड टू एंड, यानी कि आप वॉल टू वॉल अगर बात करें, दोनों साइड पे कमर्शियल प्लाजे हैं, तो दोनों कमर्शियल प्लाजों की जो ग्राउंड फ्लोर का आपस में डिस्टेंस होगा दरमियान में वो 400 फुट का होगा। तो ये वीडियो उस टॉपिक पे है। सेंटर में आपको ये रोड जो नज़र आ रहा है ये अभी तक रोड है उसी तरह से, क्योंकि गवर्नमेंट रोड है, पब्लिक रोड है। इस रोड को सोसाइटी ने अभी तक अनटैप रखा हुआ है, इसको बिल्कुल टच नहीं किया। फ्यूचर में जाके यहाँ पर शायद ब्रिज बनाया जाए या यहाँ पर नीचे अंडरपास बनाया जाए। लेट्स होप कि सोसाइटी जब इस पर डेवलपमेंट करेगी तो मैं उस हवाले से एक्सप्लेन कर दूंगा। एक जो बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बहुत ज़्यादा मेंबर्स के लिए समझने के लिए ज़रूरी है, कि ये जो रोड है इसके सेंटर में सोसाइटी ने टू लेन मेट्रो रोड, जैसे कि आप Islamabad रावलपिंडी के सेंटर में देखते हैं कि आपका रावलपिंडी सदर से लेके सेक्रेटरीट ब्लू एरिया Islamabad तक आपको प्रॉपर पब्लिक ट्रांसपोर्ट मिलती है। तो चूंकि capital smart city को एक सिटी के तौर पर प्लान किया गया है, इसको ऐसे छोटी सोसाइटी को दो चार हज़ार कनाल पाँच हज़ार कनाल के प्रोजेक्ट के तौर पर डिज़ाइन नहीं किया गया, तो इसलिए सोसाइटी ने तमाम चीज़ें जो आज से बीस साल बाद, पच्चीस साल बाद, तीस साल बाद सोसाइटी की रिक्वायरमेंट होंगी कि यानी कि आपको प्रोजेक्ट के अंदर इंटरसिटी कम्यूट करने के लिए आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट होनी चाहिए, तो सोसाइटी ने यहाँ पर डबल डेकर बसें चलाने का फैसला किया और उसकी जो रोड की प्रॉपर सेंटर लेन है वो भी आप फिजिकली विटनेस कर सकते हैं। ये जो फुटेज देख रहे हैं तकरीबन 350 फीट की हाइट से मैंने रिकॉर्ड की है एरियल फुटेज, तो आपको रोड की शायद विड्थ उस तरह से ना अंडरस्टैंड हो पा रही हो, लेकिन एक्चुअल आप ग्राउंड पे विजिट करते हैं तो 5 लेन ईच मेन बुलेवर्ड, उसके साथ सेंटर में मेट्रो लेन, फिर उसके बाद सर्विस रोड और उसके बाद फिर आगे कमर्शियल प्लॉट्स की जो पार्किंग है उसकी आती है। मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन में थोड़ा सा इस स्पेसिफिक पार्ट का जो मैंने एक्सप्लेन किया है कि 5 लेन ईच, ये एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंड हो जाए, क्योंकि गूगल अर्थ पर ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा जो capital smart city का मैप है काफ़ी ज़्यादा उस पर विजिबल है, तो आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। अगर मेन 400 फुट रोड की बात की जाए तो इसमें आपको ज़रा क्लियर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने इसको मैप का जूम कर रहा हूँ ताकि आपको ईजी अंडरस्टैंड हो सके कि 400 फीट रोड जो होगा इसकी जो विड्थ बनेगी वो किस तरह से बनेगी। ये सेंटर में 2 लेन आपको मेट्रो लेन नज़र आती है और उसके साथ साथ यहाँ पे आपको 5 लेन ईच, यानी कि 5 लेन से मुराद ये है कि 1 2 3 फोर फाइव ये जो आपको ये रोड नज़र आता है five lane five lane two lanes, ये आपको बन गया ट्वेल्व लेन्स। इसके साथ साथ आपके थ्री लेन ये जो रोड है ये साइड पे थ्री लेन्स ये रोड मिलते हैं। तो टोटल एटीन लेन मेन बुलेवर्ड होगा जिसकी सोसाइटी की साइड पे कंस्ट्रक्शन की जा रही है। मेरा ख्याल है कि फ्यूचर में जाके शायद ही कोई प्रोजेक्ट ऐसा हो जिसमें इतना बड़ा मेन बुलेवर्ड बाकी हो, यानी कि कितनी किसी प्रोजेक्ट में सोसाइटी फ्यूचर में कोई सोसाइटीज़ आएँ तो डेफिनेटली एक सेपरेट टॉपिक है, लेकिन आज की डेट में जो सबसे बड़ा मेन बुलेवर्ड एग्जिस्ट करता है, आपको फिजिकली जो नज़र आता है, जिसमें आपको प्रॉपर डिमार्केशन, प्रॉपर कारपेटिंग नज़र आती है, that is capital smart city. और फिजिकली आप उसको गूगल अर्थ लोकेशन के अलावा आपके पास जो overseas central का मैप होगा उसमें भी देख सकते हैं कि ये वाला बुलेवर्ड जो है एक्चुअल रियलिटी बन चुका है। जब फ्यूचर में आज से दो साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल बाद जब ये प्रोजेक्ट आबाद होगा, मुकम्मल होगा, तो डेफिनेटली मैं इस बात का दावा करने के लिए तैयार हूँ कि कैपिटल स्मार्ट से ज़्यादा इनरिच प्रोजेक्ट कोई नहीं होगा in terms of investment, in terms of living, कि इसको फ्यूचर के तौर पे प्लान किया जा रहा है। अब ऐसा नहीं है कि हर गली मोहल्ले से सोसाइटी मतलब जिस तरह मर्जी अनइवन प्लॉट कटे हों, कुछ जैसे मर्जी वहाँ प्लॉट की कर दें। अब छोटी छोटी एग्जांपल ले लें कि सिर्फ जी ब्लॉक है, सिर्फ दस मरला की कटिंग्स है। अगर आज यहाँ सी ब्लॉक में सिर्फ एक कनाल की कटिंग है, ई ब्लॉक सिर्फ पाँच मरला की सात पाँच मरला कटिंग है और कुछ पार्शल पार्ट या सात मरला का है। अगर हम आज ए ब्लॉक में, ये थोड़ा मिक्स ब्लॉक है, बाकी आमतौर पे हर एक ब्लॉक को एक स्पेसिफिकली डोमेन दी गई है कि उसमें सिर्फ इस साइज़ के प्लॉट मौजूद हैं, जो कि बहुत ही पॉजिटिव बात है। लैंडस्केपिंग पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप देखते हैं तो आपको एक पूरे ब्लॉक के अंदर एक ही तरह के घर नजर आते हैं, तो बहुत ही पॉजिटिव इफेक्ट देता है सोसाइटी में और बहुत ही पॉजिटिव इमेज जो क्रिएट होता है वो capital smart city के पास ये एडवांटेज आज की डेट में मौजूद है। बाकी मैं वीडियो में आगे जाके जो बाकी पार्ट्स हैं जिसमें आगे जिस ब्लॉक तक इस वक्त सिलिकॉन वैली सेक्टर सी तक जो है प्रॉपर रोड जो है वो पहुंचा दी गई है और आगे के एरिया ब्राउन किया जा चुका है। जो आगे के एरियाज़ हैं जहाँ से सिलिकॉन वैली से आगे जहाँ पे एक प्रोजेक्ट आएगा मॉलिक्यूल के नाम से, जो कंपनी बन गई है, जो आईटी बेस्ड कंपनी होगी, जो आईटी हब होगा सिलिकॉन वैली, उसके साथ साथ आगे जाएँ तो हार्मनी पार्क जो ब्लॉक है उसके साथ आगे जाएँ तो जो थीम पार्क और स्पोर्ट डिस्ट्रिक्ट होगा उस तक कनेक्टिविटी के लिए रोड की प्रॉपर ब्राउनिंग हो चुकी है या एरिया को ब्राउनिंग हो चुकी है। कुछ छोटे पॉकेट्स हैं पचास कनाल, तीस कनाल, बीस कनाल के, जिन पे अभी लिटिगेशन बाकी है, जैसे कि आपको सामने वो ग्रीन वाला पार्ट नज़र भी आ रहा है। इस तरह के कुछ पार्ट्स छोटे छोटे हैं जो सोसाइटी ने अभी तक कंप्लीट नहीं किए, but better late than never. अभी सोसाइटी आज की डेट में विजिट करें तो आपको overseas central में 350 से 380 के दरमियान नंबर नज़र आता है, जो खुद आप काउंट कर सकते हैं साइट पे, जो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ overseas central में काम कर रहा है। तो overseas central को balloting से लेके अब तक, यानी कि लास्ट जो balloting हुई थी उससे लेके आज तक का टाइम देखें, उसके दौरान सोसाइटी ने वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की है in terms of land browning, in terms of bridges construction, in terms of आपकी ओवरऑल जो कंस्ट्रक्शन हो रही है, जैसे स्कूल बन रहा है, मस्जिद बन रही है, स्मार्ट स्टेम कॉलेज गर्ल्स बन रहा है, इस तरह की चीज़ें जो सेंट्रल में कंस्ट्रक्ट हो रही हैं उसके हवाले से आपको latest update साइट पर विजिट के बाद मिल सकती हैं।
अक्सर लोग ये बात करते हैं कि capital smart city का सेंट्रल ब्लॉक जो है वो नॉन डेवलप्ड है, बट सेंट्रल ब्लॉक का अगर एरिया काउंट करें तो ओवरसीज़ ईस्ट से कंपैरिजन कर लें, ओवरसीज़ ईस्ट, overseas Prime और इवन executive block को भी मिला लें तो सेंट्रल ब्लॉक इतना बड़ा ब्लॉक बनता है। तो डेफिनेटली सोसाइटी ने अगर इस पर कमिटमेंट की है कि सितंबर 2023 ऑनवर्ड्स हम सेंट्रल में पोजेशन देंगे, तो हमारे पास अभी तकरीबन तीन माह का टाइम फ्रेम है। तीन माह के विंडो के बाद हम देखेंगे सोसाइटी ने अपनी जो कमिटमेंट्स हैं उनको कितना फुलफिल किया है। अभी जो दो चीज़ें सोसाइटी के साइट पर विजिट करें तो बहुत ज़्यादा मैसिव नज़र आती हैं। एक नंबर वन आपको जो overseas central में डेवलपमेंट हो रही है, नंबर टू जो गोल्फ कोर्स के अंदर डेवलपमेंट हो रही है, यानी गोल्फ कोर्स के अंदर सोसाइटी आने वाले दिनों में प्लान कर रही है जो गोल्फ कोर्स के विलाज हैं उनको लॉन्च करने का, जिनके मॉडल विलाज तकरीबन डेढ़ से दो साल पहले बनाए बना के ऑलरेडी साइट पर मौजूद हैं सेक्टर ए में स्ट्रीट फोर पे। इसी तरह यहाँ पे मॉडल विलास जब सेल किया जाएगा, कंस्ट्रक्शन की जाएगी, तो डेफिनेटली जो गोल्फ कोर्स की डोमेन है उसमें भी बहुत ज़्यादा आपको हाईलाइट पॉइंट नज़र आएगा कि वहाँ भी डेवलपमेंट बड़ी आपको सुप्रीम क्वालिटी की होती नज़र आएगी। अभी for the time being 400 feet road मेरे लेफ्ट साइड पे ई ब्लॉक है, मेरे राइट साइड पे जो है सारा एरिया जी ब्लॉक से आगे का एरिया है। इस पर स्पेसिफिकली कुछ अभी सोसाइटी ने अनाउंस नहीं किया, लेकिन इसमें लेफ्ट साइड वाले ई ब्लॉक में देखें तो यहाँ पे पाँच मरला और सात मरला के प्लॉट हैं। स्पेसिफिक अगर मैं करूँ ई ब्लॉक में तो स्ट्रीट 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 और उसके बाद फिर रोड आ जाता है बीच में, उससे आगे सात मरला के सात मरला के प्लॉट्स पहले हैं, फिर रोड आ जाता है, फिर अपोजिट साइड पे दूसरे प्लॉट्स आते हैं। तो इन पर डेवलपमेंट बड़ी तेज़ी से हो रही है। और राइट साइड पर सारा एरिया जो है सेक्टर जी का है, जहाँ पे दस मरला की कटिंग्स मौजूद हैं। अभी इसमें अगर हम capital smart city को ओवरऑल इन जनरल देखें, इसके डेवलपमेंट को देखें, तो डेफिनेटली कुछ लोग मुझे अक्सर कहते हैं यार कि आज के हालात में भी शायद capital smart city को लेकर आप वाहिद हो जो पॉजिटिव हो। मैंने ऑलरेडी Islamabad में पिछले दस साल में रियल एस्टेट के देखूँ तो मैंने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट साथ काम किया है। इस प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि यहाँ जो भी कमिटमेंट की जाती है उसमें देर सवेर थोड़ी बहुत हो जाती है, लेकिन उसको एज it is fulfil किया जाता है। सबसे बड़ी एग्जांपल ये 400 फुट का रोड है। 400 फुट रोड अगर फाइव लेन ईच आप काउंट भी कर सकते हैं नीचे, फाइव लेन ईच, फिर मेट्रो लेन, फिर उसके बाद सर्विस रोड थ्री लेन, उसके बाद फिर आगे कमर्शियल की पार्किंग। इससे पहले पाकिस्तान में इस तरह का प्रोजेक्ट आपको देखने में नहीं मिलता, क्योंकि जितने भी प्रोजेक्ट्स आते हैं रियल एस्टेट में वहाँ पे लेट से जी सौ कनाल ज़मीन है तो हज़ार कनाल की फाइलें बना के बेच दी जाती हैं। यहाँ पे स्मार्ट सिटी के पास जितनी ज़मीन मौजूद है, मैं आज भी ये बात ऑन रिकॉर्ड कहता हूँ, या आप उस वीडियो का प्रूफ रख लें कि सोसाइटी ने शायद अपने एरिया का ट्वेंटी परसेंट भी अभी तक सोल्ड आउट नहीं किया, क्योंकि जितना एरिया भी बाकी है उस एरिया के जो मुझे एरिया साइट की मैं रेगुलर साइट पर खुद जाता हूँ तो मुझे डेफिनेटली साइट का एक बेटर अंडरस्टैंडिंग है कि साइट पे एक्चुअल लैंड कितनी मौजूद है। तो आपको लैंड के हवाले से प्रॉपर वीडियो जो देखने को मिलती हैं मकान के चैनल पे, तो आपको काफ़ी हद तक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि सोसाइटी के पास अभी मैसिव लैंड मौजूद है। राइट नाउ जो फुटेज देख रहे हैं, इस फुटेज में जो राउंड अबाउट आपको नज़र आ रहा है, ये राउंड अबाउट जो है बेसिकली एक चौक है जहाँ से आपको चार ब्लॉक से कनेक्टिविटी मिलती है।
एक तो डॉक्टर एनक्लेव, एक सामने वाली साइड पे गोल्फ कोर्स, सामने वाली साइड पे सेक्टर जी और इस तरह सेक्टर एफ। ये 400 फुट रोड का इस सेंटर में ज़ाहिर सी बात है कोई मॉन्यूमेंट बनाया जाएगा। ये राउंड अबाउट आपको नज़र आ रहा है। इससे अभी जो रोड आपको फुटेज नज़र आ रही है 180 फीट वाइड रोड, इस रोड की कनेक्टिविटी यहाँ से एंड टू एंड चक्री रोड से मिलाई जाती है। याद रहे कि capital smart city की साइड पे तीन ब्रिजेज़ हैं जो मुकम्मल किए जा चुके हैं और तकरीबन चार ब्रिजेज़ ऐसे हैं जिन पे काम किया जा रहा है, जिनमें overseas central के स्पेसिफिकली तीन ब्रिजेज़ हैं जिसका आज तक किसी इंडिविजुअल ने जिक्र नहीं किया, ना वीडियोज़ में ना वैसे। ओवरऑल capital smart city के अंदर अगर आपको सिर्फ छः ब्रिजेज़ एक प्रोजेक्ट के अंदर नज़र आते हैं और एक ब्रिज की कॉस्ट अगर आप काउंट करें, आप कोई भी गवर्नमेंट का ठेका उठा लें। रिसेंटली एक मीम बड़ी वायरल हो रही थी कि मौलाना फ़ज़लुर रहमान के हल्के में तीन इशारिया चार किलोमीटर का रोड था, उसके लिए चार अरब का उन्होंने टेंडर आउट किया। तो इमेजिन करेंगे कि चार सौ फुट का रोड अगर तीन किलोमीटर भी बन चुका है तो चार अरब रुपये का तो नहीं, लेकिन जितने भी रुपये का रुपीज़ का बना है ये सारा इस प्रोजेक्ट का आज जो है वो सबसे बड़ा ट्रेड मार्क है कि चार सौ फुट का रोड सोसाइटी की साइड पर एग्जिस्ट करता है। राइट नाउ मेरे राइट साइड पर जो आपको लेक व्यू कमर्शियल नज़र आ रहे हैं, इन कमर्शियल के बारे में ख़ास बात यह है, ये कमर्शियल सोसाइटी ने सिर्फ ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट पे दिए थे और ये commercial with possession facing golf course दिए थे। तो आपको यहाँ से आइडिया हो जाएगा कि इस वक्त capital smart city का स्टैंडर्ड कितना सेट है। अभी इसके बिल्कुल गोल्फ कोर्स के साथ एडजस्टेंट एरिया देखें, जो आपको ये बैशिंग प्लांट नज़र आ रहा है, इस बैशिंग प्लांट से आगे आपको सोसाइटी का अपना golf course facilitation centre, society का अपना वहाँ पे कैंप ऑफिस, उसके साथ साथ गोल्फ कोर्स के तकरीबन छः होल्स ऐसे हैं जिन पे मोस्टली काम मुकम्मल किया जा चुका है और अभी उनके साथ साथ जो प्लांटेशन का काम है उसको मुकम्मल किया जा चुका है। तो 2.7 किलोमीटर का रोड जो आपको मेन बुलेवर्ड मिलता है 400 फुट का, उसकी कंप्लीशन हो चुकी है। अप्रॉक्सीमेट तकरीबन 26 किलोमीटर का ऐसा रोड है जिसमें आमतौर पर 180 Feet Road कहते हैं, जिसमें आपका overseas east, overseas prime one, overseas central और इसके साथ साथ आपका जो गोल्फ कोर्स के सामने एक्सेस वन रोड है जो डिवाइड करता है ओवरसीज़ ईस्ट को और गोल्फ कोर्स को, वो भी बनता है। तो सत्ताईस और चार किलोमीटर इकतीस किलोमीटर के बड़े थ्री लेन मेन बुलेवर्ड जो है बनाए जा चुके हैं। और इसके अलावा जो आपको फोर्टीन लेन एटीन लेन मेन बुलेवर्ड मिलता है उसी कंस्ट्रक्शन मैंने वीडियो के स्टार्ट में एक्सप्लेन कर दिया है। तो ये व्यूअर्स आज की डेट में स्मार्ट सिटी की एक्चुअल रियलिटी है as of end of June twenty twenty three. So viewers this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसका हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।